दोस्तों चलिए अब हम बात करेंगे कि REFLATION क्या होता है। तो REFLATION की जब भी मैं बात करती हूँ ना, इसका कुछ साउंड हो रहा है कि इसमें कुछ रिफिल हो रहा है, या क्यों, क्योंकि ये जो री वर्ड है ना, ये पुनः ये कह रहा है कि कुछ चीज़ रिपीट हो रही है। तो देखिए कई बार इकोनॉमी के अंदर क्या होता है, इकोनॉमी के अंदर बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन आ जाती है। मान लीजिए ये एक इकोनॉमी है, यहाँ पर मुद्रा का प्रभाव पहले बहुत ज़्यादा था, ठीक है, पहले बहुत ज़्यादा मुद्रा का प्रभाव हुआ करता था, इतना हुआ करता था जो कि इन्फ्लेशन कहला रहा था, जिसे हम क्या कह रहे थे, इन्फ्लेशन, हम इसे कह रहे थे इन्फ्लेशन। देखिए इन्फ्लेशन को कंट्रोल कौन करता है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है RBI, reserve bank of India. कैसे कंट्रोल करती है, तो वो अपनी मॉनेटरी पॉलिसीज के थ्रू कंट्रोल करती है। किसके थ्रू कंट्रोल करती है, मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू कंट्रोल करती है, मौद्रिक नीतियों के थ्रू, ठीक है, कंट्रोल करेगी। कई बार फ्लो ऑफ मनी कई बार बहुत ज़्यादा हो जाता है जिसकी वजह से इन्फ्लेशन होती है, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल की जाती है आरबीआई के द्वारा। पर कई बार इन कंट्रोल करने की वजह से मार्केट में फ्लो ऑफ मनी क्या हो जाती है, कई बार बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, ठीक है। अब ये कम वाली जो कहलाती है ये डिफ्लेशन कहलाती है। क्या कहलाती है, डिफ्लेशन। डिफ्लेशन, देखिए इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी के लिए थोड़ी बहुत हद तक सही होती है, मैं आपको बताऊंगी कितने हद तक सही होती है, कुछ हद तक सही होती है, पर लेकिन अति से ज़्यादा तो सही नहीं होती है, ठीक है। तो डिफ्लेशन पर हमारे लिए किसी भी सिचुएशन में अच्छी नहीं होती, क्योंकि डिफ्लेशन जो जन्म देती है अनएम्प्लॉयमेंट को जन्म देती है। किसको जन्म देती है, अनएम्प्लॉयमेंट को जन्म देती है, और अनएम्प्लॉयमेंट से देश का कभी भला नहीं हो सकता, ये आप भी जानते हैं, ठीक है। तो कई बार मार्केट में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की वजह से ही इकोनॉमी में कई बार डिफ्लेशन की सिचुएशन बैठ जाती है। अब इस डिफ्लेशन की सिचुएशन को सही करने के लिए हमारे देश की सरकार क्या करती है, अब इसे सही करना है तो इसमें पैसा डालना पड़ेगा, मनी डालनी पड़ेगी, क्योंकि फ्लो ऑफ मनी काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। तो कम हो गया है तो सरकार क्या कर देती है, फिस्कल पैकेजेस मार्केट में, वो मार्केट में डालना स्टार्ट करती है। फिस्कल पैकेज होते हैं, आर्थिक सहायताएं हो सकती हैं, सब्सिडीज हो सकते हैं, बस मार्केट में कैसे भी लोगों तक पैसा पहुंचाना, ये फिस्कल पैकेज हो गया। तो सरकार फिस्कल पैकेज के थ्रू क्या करने लग जाएगी, यहाँ पर क्या करने लग जाएगी, पैसे को डालने की व्यवस्था करती है। तो जितना ये पैसे को जब डिफ्लेशन हो गई उसके बाद फिर मनी डाली गई है थ्रू the government, ठीक है, तो इस सिचुएशन को क्या कहते हैं, री, इसे दोबारा से रिफिल करा है इन्होंने, इसीलिए इस सिचुएशन को क्या कहेंगे, REFLATION कहा जाता है। इस सिचुएशन को क्या कहते हैं, REFLATION कहा जाता है, जब इकोनॉमी में पैसा बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और गवर्नमेंट उन चीज़ों को स्थिर लाने के लिए क्या करती है, मार्केट में वो दोबारा से रिफिलिंग करेगी, तो that this situation is called the reflation. उम्मीद करती हूँ कि आपको ये REFLATION की सिचुएशन कंप्लीटली समझ आई होगी।